नमस्कार, अभिज्ञ फ़ूड बुक में आपका स्वागत है। आज मैं एक स्ट्रीट फ़ूड बनाऊँगी, वो है छोले कुलचे। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होते हैं। आज मैं आपको इसकी बनाना बता रही हूँ। चलिए बनाने चलते हैं छोले कुलचे। इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें, जिससे कि मेरे नोटिफिकेशन आप तक पहुँचते रहें और वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करना ना भूलें। आप मुझे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए बनाने चलते हैं छोले।
ग्राम मटर है जिसे मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था। मैंने इसे रात में भिगो दिया था। कम से कम हमें इसे सात से आठ घंटे भिगोना है। अब हमें इसे उबालने के लिए चढ़ाना है तो इसे हम एक कुकर में डालेंगे। इस तरह से सारी मटर को हम कुकर में डालेंगे और इसे उबलने के लिए चढ़ाएँगे। अब इसमें हम ये चार कप पानी डालेंगे, आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और हम कुकर को बंद करके इसका ढक्कन लगा देंगे। गैस को ऑन कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हम तीन विसल आने तक पकाएँगे। जब तक हमारी मटर उबल रही है तब तक हम कुलचे का आटा तैयार कर लेते हैं। सबसे पहले आधा चम्मच ये बेकिंग सोडा डालेंगे। ये एक कप मैदा, इसमें मैंने आधा चम्मच बेकिंग सोडा डाला है, आधा चम्मच चीनी, नमक स्वाद के अनुसार, दो बड़े चम्मच दही। अब इसको हम अच्छी तरह से हाथों से गूंथ लेंगे। पहले सारी सामग्रियों को मिक्स करेंगे। अब इसमें हम ये थोड़े से गुनगुने पानी से हम इस मैदे को गूंथ लेंगे। हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। इस तरह से हम आटे को पूरा गूंथ लेंगे। और इसमें अब ये आधा चम्मच ऑयल डाल के इसको अच्छा स्मूथ कर लेंगे। हमें इसको इस तरह से ही रख, गूंथ के रख देना है। अब आधे घंटे के लिए इसको हम ढककर रख देंगे। तीन वेसल हो चुकी है और अब इसकी कुकर की हमारी गैस भी निकल गई है। अब इसको हम खोलकर चेक कर लेंगे।
देखिए, हमारी मटर गल चुकी है। अब हम इसे एक दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे। हमने पूरी मटर एक अलग बर्तन में निकाल ली है। अब हम अपने मटर में सबसे पहले ये दो बड़ी साइज़ के टमाटर इनको डालेंगे जो हमने काट लिए हैं। पाँच हरी मिर्च, आप हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हैं, जैसा तीखा आप खाना चाहें। दो मीडियम साइज़ के प्याज, थोड़ा हरा धनिया, दो बड़े चम्मच इमली का रस, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना हुआ पिसा जीरा। अब हम इन सभी सामग्रियों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। नमक हमने पहले से ही डाला हुआ था तो नमक हम चेक कर लेंगे। इसके बाद हम नमक ऐड करेंगे, यदि हमें कम लगेगा तब। एक नींबू का रस, इसको भी डालकर हम मिक्स कर लेंगे। हमारे छोले तैयार हैं, इसे हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। हमारे छोले तैयार हैं, मैंने इन्हें सर्व कर लिया है। अब हम अपने कुलचे की तैयारी करेंगे। कुलचे के आटे को लगाए हमें आधा पौन घंटा हो चुका है। अब हम देख लेते हैं। देखिए कुलचे का आटा बिल्कुल तैयार है। अब हम इन्हें बेल लेंगे। जब तक हम अपने कुलचों को बेल रहे हैं, तब तक हम अपने तवे को गैस पर गर्म होने के लिए चढ़ा देंगे। कुलचे के आटे को लेके इस तरह से मैदा में डुबोकर हम इसकी छोटी छोटी लोई तोड़ लेंगे। इस तरह से। अब हम अपने कुलचे को बेल लेंगे। बीच बीच में हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाते जाएँगे।
हमारा कुलचा बेल के तैयार हो गया हो गया है। इसी तरह से हम बाकी के कुलचे भी बेल लेंगे। हमारा तवा भी इधर गर्म हो गया है। अब हम ये जो कुलचा हमने बेला है ना, वो तवे पे डाल के धीमी आंच पर सेक लेंगे। अब हम पलट कर देख लेते हैं, हमारा कुलचा इस तरफ़ सिका है या नहीं। इस तरफ़ हमारा कुलचा अच्छी तरह से सिक चुका है। इसी तरह से हम दूसरी तरफ़ भी सेक लेंगे। दूसरी तरफ़ भी चेक कर लेंगे। इस तरफ़ भी हमारा कुलचा अच्छी तरह से सिक गया है। अब इसे हम हल्के हल्के हाथ से इस तरह से दबाकर सेक लेंगे। इसी तरह से दूसरी तरफ़ से भी ऐसे ही सेक लेंगे दबाकर। हमारा कुलचा सेक चुका है। अब इसे उतार कर हम दूसरी प्लेट में रख लेंगे और दूसरा कुलचा भी सेम प्रोसेस से सेक लेंगे। इस तरह से दबा के सेकेंगे इसको भी। इसे भी उतार के हम दूसरी प्लेट में रख लेंगे। अब हम अपने कुलचों में शुद्ध घी लगा लेंगे, देसी घी, इस तरह से। और इनको सर्व करने के लिए इस तरह से काट लेंगे। और अपने कुलचों को इस तरह से हम प्लेट में रख के गरम-गरम सर्व करेंगे। हमारे छोले कुलचे तैयार हैं। यदि आपको ये छोले कुलचे की रेसिपी पसंद आए तो आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट्स अविघ्न फूड बुक पर शेयर करें। आप मुझे फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं।